तीस हज़ार आठ सौ चालीस डॉलर चल रहा है दोस्तों बिटकॉइन का भी करंट प्राइस ही अपना all time high है और नया साल शुरुआत होते ही बिटकॉइन ने तीस हज़ार डॉलर जो है वो क्रॉस कर लिया। आपको याद होगा कि तीन हफ्ते पहले एक गुरुजी ने एक वीडियो बनाया था bitcoin 25 Din Mein Paisa Double. अब अनफॉर्चुनेटली इनका जो वीडियो था ये सरकास्टिक था और ये बिल्कुल भी इस चीज़ में बिलीव नहीं कर रहे थे कि बिटकॉइन का प्राइस डबल हो जाएगा या आपके जो पैसे आपने इन्वेस्ट किए हैं तीन हफ्ते पहले वो डबल हो जाएगा। बट अनफॉर्चुनेटली इनके लिए बिटकॉइन का प्राइस जो उस टाइम पे लगभग सत्रह हज़ार डॉलर था इनके वीडियो बनाते समय, अब वो चौंतीस हज़ार डॉलर तक को टच करने वाला है। सिर्फ चार दिन बचे हैं अभी भी पच्चीस दिन पूरे होने में और हमें सिर्फ तीन हज़ार और चाहिए उसको डबल करने के लिए। तो इन गुरुजी की काफ़ी ट्रोलिंग हो रही है, Twitter पे भी मैंने एक ट्वीट करी है, तो आप भी अगर उसमें कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। ट्वीट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों game of bitcoins के Twitter अकाउंट पे मैंने कल एक गिव अवे किया था केक टोकन का, पचास केक टोकन के लिए मैंने ये गिव अवे किया था। चौबीस घंटे के लिए गिव अवे रखा गया था और इसका विनर मैं ऑलरेडी अनाउंस कर चुका हूँ। अगर आपने इसमें पार्टिसिपेट किया है और नहीं जीते हैं तो निराश मत होइए, इस तरीके के और गिव अवे काफ़ी आएंगे, क्योंकि आप देख सकते हैं कि इस पर्टिकुलर गिव अवे में मुझे कितना बढ़िया रिस्पॉन्स मिला है। साढ़े नौ सौ से ज़्यादा लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया है। तो अगर आप मुझे Twitter पे फॉलो करने लगेंगे तो आपको इस टाइप के गिव अवेज और भी पार्टिसिपेट करने का मौका मिलता रहेगा। अब बिटकॉइन तीस हज़ार आठ सौ डॉलर तो ऑलरेडी हो चुका है, कहाँ तक जाएगा फ्रैंकली ये कहना बहुत मुश्किल है, क्योंकि बिटकॉइन अभी प्राइस डिस्कवरी फेज में है, यानी कि अपने all time high ये लगातार एक के बाद एक हर रोज़ नया ऑल टाइम बना रहा है। तो कहाँ तक ये जाएगा ये कहना बहुत मुश्किल है। फिर भी कुछ प्रिडिक्शंस यहाँ पे आ रही हैं, कोई कह रहा है थर्टी एट थाउजेंड तक जा सकता है, कोई कह रहा है पचास हज़ार डॉलर तक जा सकता है, और उसके बाद की प्रिडिक्शंस तो आपको पता ही है जो लाखों में चली जाती हैं। तो जब तक बिटकॉइन एक प्राइस टारगेट अचीव करके स्टेबल नहीं हो जाता तब तक आप डिसाइडेडली नहीं कह सकते कि यही इसका all time high है इस साल का या आगे आने वाले कुछ टाइम तक का, और उसके बाद से टीए के बाद क्या चार्ट एनालिसिस होगा ये अभी फ़िलहाल कहना बहुत मुश्किल है। बट यहीं पे एक डेंजर भी बन जाता है, क्योंकि हमने देखा है कि पिछले तीन चार हफ्ते से बिटकॉइन के प्राइस में कुछ भी करेक्शन नहीं हुई है। तो यहाँ पे अगर करेक्शन आएगी तो हैवी करेक्शन हो सकती है, तीस चालीस परसेंट तक की करेक्शन भी हो सकती है। तो उस चीज़ के लिए बिल्कुल प्रिपेयर्ड रहिए, हाई लेवरेज पे बिल्कुल भी ट्रेड मत करिए, क्योंकि अभी ये डेंजर जोन में है। होने को ये एक लाख डॉलर भी जा सकता है, बट अगर गिरा और आपकी अगर बेट जो है वो ऑपोजिट पड़ गई तो आपको नुकसान हो सकता है। तो यहाँ पे बहुत केयरफुली ट्रेड करिए। अब बिटकॉइन की जो कहानी है वो तो चल ही रही है, बट साथ ही साथ रिपल की भी एक कहानी चल रही है, जो आप लोग काफ़ी लोग पूछते हैं कि रिपल का आगे क्या आने वाला है, क्या रिपल जो है वो डेड हो जाएगा। तो अगर मेरा पर्सनल ओपिनियन आपको जाना है तो XRP डेड नहीं होगा। फिलहाल XRP के प्राइस में जो आपको गिरावट देखने को मिली है, जो कि साठ सेंट टच करके अब आपको बीस सेंट के आसपास दिखाई दे रहा है, वो सिर्फ इसलिए क्योंकि एसईसी ने रिपल कंपनी के ऊपर केस कर दिया है। अब रिपल के ऊपर, XRP के ऊपर मैं अलग से काफ़ी पहले आपको वीडियो बनाया था जिसमें आपको समझाया था कि XRP जो है वो रिपल से डिफरेंट है। यहाँ पे जो केस हुआ है ये रिपल के ऊपर हुआ है, XRP के ऊपर नहीं हुआ है। और अगर रिपल एज अ कंपनी बंद भी हो जाती है तब भी XRP उसके अलावा भी एग्जिस्ट कर सकता है। तो जहाँ तक आपको लोग कह रहे हैं कि प्रिडिक्शंस आ रही हैं कि XRP ज़ीरो हो जाएगा, डेड हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा। XRP इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट कर सकता है बिना रिपल कंपनी के भी। तो यहाँ पे जो केस है, जो SEC ने चार्जेस लगाए हैं वो लगाए हैं रिपल के ऊपर। अब मटेरियल इसके ऊपर काफ़ी अवेलेबल है। ये है SEC की वेबसाइट जहाँ पे आप देख सकते हैं SEC charges Ripple and two executives with conducting 1.3 billion dollar of unregistered securities offering. अब ये पहली बार नहीं है कि SEC ने ऐसे चार्जेस किसी भी ICO के ऊपर लगाए हैं। इससे पहले EOS के ऊपर भी चार्जेस लगे थे और कुछ टाइम पहले वो चार्जेस अब ख़त्म हो चुके हैं क्योंकि वो आउट ऑफ कोर्ट वहाँ पे सेटलमेंट हो चुकी है। तो मेरी अगर आप पर्सनल राय जानना चाहते हैं तो यहाँ पे सिर्फ यही है कि मेरे हिसाब से ये पूरा का पूरा केयरफुली प्लान आउट किया गया है। जब तक फ्लेयर एयर ड्रॉप की चल रही थी, जब तक फ्लेयर एयर ड्रॉप की स्नैपशॉट नहीं हुई थी, जिसके ऊपर मैंने एक वीडियो भी बनाया था, और उस टाइम पे रिपल का प्राइस, XRP का प्राइस था 25 सेंट। एक महीना पहले स्नैपशॉट से मैंने वीडियो बनाया था और उसके बाद एक महीने के अंदर देखते देखते रिपल 60 सेंट 70 सेंट तक टच कर गया। अब स्नैपशॉट होने के फ्लेयर एयर ड्रॉप के एक दो दिन के बाद ही यहाँ पे न्यूज़ आ गई और उसके बाद से यहाँ पे जो प्राइस है आप देख सकते हैं कि 60 सेंट से अब फिलहाल ट्वेंटीज़ की रेंज में पहुँच चुका है। अब सबसे ज़्यादा समझने वाली बात यह है कि यहाँ पे ये जो अफेक्ट करेगी रूलिंग, ये सिर्फ यूएस के लिए एप्लीकेबल है, ये वर्ल्ड वाइड एप्लीकेबल नहीं है। और अगर XRP कहीं पे डीलिस्ट हो रहा है तो वो सिर्फ यूएस बेस्ड एक्सचेंजेस पे ही हो रहा है या फिर ऐसी एक्सचेंजेस जो यूएस लॉ के अकॉर्डिंग कंप्लायंट रहना चाहती हैं। तो उसके लिए यहाँ पे आप देखेंगे बाइनेंस डॉट यू एस पे ये डीलिस्ट हुआ है, ना कि बाइनेंस डॉट कॉम पे। ऐसे ही कॉइनबेस ने अनाउंसमेंट कर दी है, ई टोरो ने अनाउंसमेंट कर दी है, काफ़ी बड़ी एक्सचेंजेस ने जो यूएस में ऑपरेट करते हैं उन्होंने अनाउंसमेंट कर दी है कि XRP को वो या तो डीलिस्ट कर देंगे या फिर ऑलरेडी कर चुके हैं। और इसीलिए आपको यहाँ पे XRP के प्राइस में इतनी ज़्यादा पैनिक सेलिंग देखने को मिल रही है। इनफैक्ट यहाँ पे एक्सचेंजेस ही नहीं, यहाँ पे कुछ एसेट मैनेजमेंट फंड्स हैं, इन्वेस्टमेंट फर्म्स हैं जिन्होंने अपनी पोजीशन जो है वो लिक्विडेट भी कर दी है। वहीं रिपल कंपनी ने एक रिस्पॉन्स जारी किया है जिस पे उन्होंने यहाँ पे क्लियर कर दिया है कि SEC के खिलाफ वो लड़ाई करेंगे, यानी कि इसको आसानी से यहाँ पे सरेंडर नहीं करेंगे या केस में हार नहीं मानेंगे। और इनफैक्ट यहाँ पे ये भी बताया गया है कि रिपल जो है वो 98% जो उसकी वॉल्यूम है वो आउटसाइड यूएस ट्रेड होती है। और यूएस को छोड़ के अगर आप देखेंगे XRP के यूके में, जापान में, स्विट्ज़रलैंड में और सिंगापुर में क्लियर कट रूल्स हैं, तो वहाँ पे ऐसे कोई भी चार्जेस नहीं लगेंगे। तो ये जो स्पेसिफिक है ये सिर्फ यूएस स्पेसिफिक है और जितना मेरे हिसाब से यहाँ पे पैनिक हुआ है वो ओवर रिएक्शन है। और पर्सनली मुझे बिल्कुल भी नहीं लगता कि यहाँ पे XRP में बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ेगा। ये 100% रिकवर करेगा। उसमें हो सकता है कुछ टाइम लग जाए, 6-7 महीने लग जाएं, जब तक यहाँ पे क्लियर कट डिसीजन नहीं आ जाता या फिर ट्रायल शुरू नहीं हो जाता, तब तक हो सकता है कि प्राइस और भी ज़्यादा डाउन हो। इसलिए पर्सनली जो मेरी स्ट्रैटेजी यहाँ पे रहेगी कि कुछ तो मैंने यहाँ पे अमाउंट बाय कर लिया है XRP का, और मेरे हिसाब से यहाँ पे प्राइस और भी नीचे जा सकता है जब ये ट्रायल शुरू होगा या फिर और ज़्यादा एक्सचेंजेस जो हैं वो डीलिस्ट करेंगी। तो उसी के लिए कुछ फंड जो हैं वो मैंने मल्टीपल लेवल्स पे यहाँ पे एवरेज आउट करने के लिए लगा दिए हैं, यानी कि 10 सेंट पे, 15 सेंट पे, इनफैक्ट 5 सेंट पे भी लगाया है। अगर आप यही स्ट्रैटेजी अपनाना चाहते हैं तो कुछ अमाउंट आप यहाँ पे बाई कर सकते हैं, बट बाकी अमाउंट के लिए आप वेट कर सकते हैं जब प्राइस जो है वो और ड्रॉप होता है। अब मेरे हिसाब से ये पूरी की पूरी मार्केट मैनिपुलेशन है। अगर आप भी यही बिलीव करते हैं या आपकी कुछ और राय है तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर लिखिए। बट साथ ही साथ यहाँ पे अगर आप कुछ भी इन्वेस्ट कर रहे हैं तो अब आप 100% और भी ज़्यादा रिस्क ले रहे हैं, क्योंकि ये ऑनगोइंग केस चल रहा है। तो पैसा उतना ही इन्वेस्ट करिए जितना आप अफोर्ड कर सकते हैं लूज़ करने का। ये सेइंग हमेशा से है, बट आज के इस केस में XRP के लिए ये और भी ज़्यादा एप्लीकेबल हो जाती है, क्योंकि हमें नहीं पता कि केस की आउटकम क्या होने वाली है। तो ये था दोस्तों मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। वीडियो को जरूर लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a safe investment.